अनुच्छेद लेखन। बच्चों, अनुच्छेद लेखन में किसी भी विषय पर अपने विचारों को क्रमबद्ध रूप में लिखा जाता है। आओ इस पाठ में दिए अनुच्छेद को ध्यान से सुनो और समझो। किसी एक विषय पर अपने विचारों को प्रकट करके लिखना अनुच्छेद कहलाता है। अनुच्छेद कुछ वाक्यों में लिखा जाता है। अनुच्छेद लेखन से बच्चों की कल्पना शक्ति, रचनात्मक क्षमता का विकास तो होता ही है, साथ ही विषय की जानकारी भी बढ़ती है। अनुच्छेद लिखते समय कुछ बातों का अवश्य ध्यान रखना चाहिए। दिए गए विषय पर अच्छी तरह विचार करना चाहिए। विचारों को क्रमबद्ध करके एक रूपरेखा तैयार करनी चाहिए। विचार सरल, छोटे तथा स्पष्ट वाक्यों में लिखने चाहिए। मूल विषय से नहीं हटना चाहिए। मुहावरों का प्रयोग करने का प्रयास करना चाहिए। चिड़ियाघर की सैर। संकेत बिंदु, बस द्वारा चिड़ियाघर जाना, टिकट खरीदना, तरह-तरह के पशु पक्षी देखना, भोजन करना, वापस आना। एक दिन हमारी अध्यापिका जी ने कक्षा में बताया कि वे हमें चिड़ियाघर दिखाने ले जाएँगी। यह सुनते ही बच्चे फूले न समाये तथा तालियाँ बजाने लगे। हमें अध्यापिका जी ने निर्देश दिया कि सब बच्चे अपने साथ खाने की सामग्री तथा पानी अवश्य रखें। धूप से बचने के लिए टोपी जरूर लाएँ। अगले दिन हम बस द्वारा चिड़ियाघर पहुँचे। बस में सब बच्चों ने खूब गाने गाए। चिड़ियाघर पहुंचकर सबसे पहले टिकट घर से टिकट खरीदे, फिर पंक्ति बनाकर चिड़ियाघर के अंदर गए। हमने वहां बाघ, हाथी, हिरन, शेर, गेंडा, नीलगाय, जिराफ, जेब्रा तथा अन्य जानवर देखे। हमें चिंपांजी देखने में सबसे ज्यादा आनंद आया। घूमते घूमते थकने के बाद हमने भोजन किया। फिर पक्षी घर में विभिन्न प्रकार के पक्षी देखे। शाम को चार बजे हम बस में बैठकर वापस विद्यालय आ गए। चिड़ियाघर की सैर करने में हमें बहुत मजा आया तथा बहुत से जानवरों के बारे में जानकारी प्राप्त हुई।